So hello you are, how are you? So, हमेंसे काफियों ने लिमुजीन या इस्टेज लिमुजीन कार को देखा ही होगा या उसके बारे में सुना तो जरूर होगा पर क्या आपने कभी ये सोचा कि ये लिमुजीन कार बनती कैसे? अगर नहीं, देन इस वीडियो कलास तक जरूर देखेगा So let's start So जहां तक हमें लगता है कि लिमुजीन कार को बनाने के लिए उसका एक एक अलग पार्ट्स बनाया जाता है और उसे एसेंबल किया जाता है पर नहीं, क्योंकि लिमुजीन कार को बनाने के लिए सिर्फ एक सिडैन कार की जरूरत पड़ती है अब जितने लोग को सिडैन कार का मतलब नहीं पता है मैं उन्हें बता दूँ कि जितने भी 4-wheeler कार जैसे Swift, Indigo, Berlino, etc. ये सब सिडैन कार कहलाते है तो चलिए अब जानते हैं कि आखर कैसे बनता है एक सिडैन कार लगजरी लिमुजीन में So, सबसे पहले लिमुजीन कार को बनाने के लिए जो किया जाता है वो एक सिडैन कार को लेके उसे 20 से काट लेना जी हाँ, सबसे पहले उस सिडैन कार को 20 से सभी पार्ट जो बीच में आते हैं उन्हें हटा के उस कार को 20 से काट लिया जाता है अब जैसी कार बीच से कट जाता है, उस कार के पीछे वाले साइट को उसके फ्रंट साइट से उतनी ही दूरी पे ले जाया जाता है, जितना एक limousine कार का length होगा उसके बाद उस कार के front side में एक मजबूत steel rod को लगा के उसके आगे और पीछे से connector के उसे weld कर दिया जाता है जैसा आप इस वीडियो में देख रहे हैं उसके बाद वही same चीज दूसरे side में भी की जाती है अब nextly उस कार के बीच में एक और steel rod लगा के उसे भी आगे और पीछे से weld कर दिया जाता है अब वह लोग same process को उपर भी करते है उसके बाद कुछ लोग कार के नीचे और उपर में एक तीन का चादर भी चादेते हैं और उसे भी weld कर देते हैं अब वह लोग कार के side में एक rod को लगा देते हैं जैसा आप इस वीडियो में देख रहे हैं और उसे भी weld कर देते हैं अब वह लोग कार के अंदर के body को assemble करना start कर देते हैं वैसे seat और frames car में पहले से ही install कर दिये जाते हैं बस car में उसके body को लगाना बाकी रहता है अब जैसे ही car का inner body बन जाता है car का outer body पे काम करना start हो जाता है अब वह लोग कार का outer body को लगाते हैं जो एक hard distill से बना होता है उसके बाद उसे उपर और नीचे से कुछ screw की मदद से assemble कर दिया जाता है अब car 70% बन के ready हो जाता है फिर भी उसमें कुछ चीज बाकी रहती हैं जैसे उसका paint so उसमें two clear coat spray paint को चड़ाया जाता है अब जैसे ही spray painting खतम हो जाती है तब उस car में windows को लगाना start कर दिया जाता है और on the other hand कुछ लोग car के interior designs को prepare करते हैं जैसे उसके seat को लगाना, disco light, cushions, etc. अब जैसे ही ये सब काम खतम हो जाता है एक car के engineer, car में सभी wiring और mechanics को install कर देता है जैसे उसके disco light, system controller, LED, headlight, etc. अब जैसे ही ये सब complete हो जाता है तब car में mat विछा दिया जाता है और उसके सभी चीज, चाहे वो wiper हो या gearbox, सभी चीज को एक बार अच्छे से चेक किया जाता है और उसके बाद उसे एक test drive के लिए भेज़ज दिया जाता है अब अगर car में कोई दिक्कत नहीं होती है, तब car को finalize कर दिया जाता है अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, इस वीडियो को like कीजिए, subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे share करने के कोशिस कीजिए मैं आपसे मिलता हूँ जल्दी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जै हिन जै भारत